कोरोना पर ताज़ा अपडेट लेकर मैं रोशन जायसवाल आपके बीच वाराणसी से आ पहुंचा हूं। सबसे पहले बात करेंगे उस अच्छी खबर की जो काशी हिंदू विश्वविद्यालय के जंतु विज्ञान विभाग यानी जूलॉजी डिपार्टमेंट से निकलकर सामने आई है। यहाँ के वैज्ञानिक प्रोफेसर ज्ञानेश्वर चौबे ने यह बताया है कि कोरोना से रिकवरी रेट काफ़ी हद तक बढ़ी है, जो पहले 20 परसेंट हुआ करती थी वह अब बढ़कर चार गुना यानी 80 परसेंट तक जा पहुंची है। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि अगले दो से तीन हफ्तों में वाराणसी में कोरोना अपने सैचुरेशन पॉइंट तक भी आ सकता है, जिसके बाद कोरोना की रफ्तार कम होगी और संक्रमण भी काफ़ी कम देखने को मिलेगा। लेकिन तब तक बहुत ही सावधानी बरतने की भी हिदायत दी गई है। अब बात कर लेते हैं उस दुखद खबर और चौंका देने वाली जानकारी के बारे में भी, जिसके बारे में किसी और ने नहीं बल्कि खुद अखिल भारतीय विद्वत परिषद की ओर से साझा किया गया है। जी हाँ, इस साझा की गई जानकारी में वे तेईस नाम हैं, वे तेईस विभूतियाँ हैं जो अब हमारे बीच में नहीं हैं और कोरोना ने हमको उनसे जुदा कर दिया है, जिसमें मुख्य रूप से पद्म भूषण पंडित राजन मिश्र, पद्मश्री और हाइड्रोजन मैन के नाम से चर्चित ओवन श्रीवास्तव और पत्रकारिता जगत के अर्जुन तिवारी भी हैं। इसके अलावा वो तमाम नाम हैं जो अलग-अलग विश्वविद्यालयों, कॉलेजों और समाज सेवी संगठनों से भी जुड़े हैं और इन्होंने अपनी छाप न केवल बनारस देश बल्कि पूरे विश्व में भी छोड़ी है। इसके अलावा साझा की गई जानकारी में यह भी बताया गया है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि तमाम विभूतियां हमसे दूर होती चली जा रही हैं। ज्योतिष के हवाले से बताया गया है कि इस बार राहु काफ़ी प्रबल है, जिसकी वजह से जो सात्विक जन हैं और विभूतियां हैं उन पर ज़्यादा मार पड़ रही है। इसमें यह चेतावनी भी दी गई है कि हमको संभल कर रहना पड़ेगा और आगे आने वाला वक्त चौदह मई से चौदह जून का और भी खतरनाक है। इसलिए अगर स्थिति संभलेगी तो पंद्रह जून के बाद ही स्थिति संभलेगी और उसके बाद ही कोरोना के ग्राफ में गिरावट आएगी। अब बात कर लेते हैं वाराणसी में तेज़ी से बढ़ते कोरोना संक्रमण की। सोमवार की सुबह जारी कोरोना बुलेटिन के मुताबिक कोरोना के काफ़ी संक्रमित मामले सामने आए जो एक हज़ार से भी ज़्यादा थे। अब वाराणसी में कुल संक्रमितों की संख्या पौने अट्ठारह हज़ार से भी ऊपर पहुंच गई है। जहां तक बात करें वाराणसी में ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन को लेके मारामारी काफ़ी कम हुई है, लेकिन अभी भी अस्पतालों में बेड, रेमडेसिविर इंजेक्शन और तमाम जीवन रक्षक दवाओं के लिए लोगों को जूझना पड़ रहा है। मैं रोशन जायसवाल, UPTak के लिए इतना ही। आगे आपसे फिर मुलाकात होगी।